हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Abhishek Jain from software technology Indore से। हम जावा प्रोग्रामिंग के वीडियो लेक्चर्स में आज हमारा लेक्चर नंबर 23 है और आज के लेक्चर में हमें ये पढ़ना है कि float data type ने जावा प्रोग्रामिंग में कौन-कौन से रूल्स प्रोवाइड किए हैं और उन रूल्स की क्या वर्किंग है। तो इसे समझने के लिए हम अपने प्रोग्राम के पास वापस चलते हैं और हमारा प्रोग्राम लास्ट एग्जाम्पल चल रहा था 45 नंबर का प्रोग्राम, और जब हमने इस 45 नंबर के प्रोग्राम को कंपाइल करा था तो यहाँ पर एरर मैसेज आकर डिस्प्ले हो गया था कि float data type point वाली वैल्यू को स्टोर नहीं कर सकता। लेकिन float data type का तो यूज़ ही ये है कि वो पॉइंट वाली वैल्यू क्या करना चाहिए, स्टोर करना चाहिए। तो हमें ये समझना है कि ये प्रोग्राम अपना चला क्यों नहीं था और इसका कारण क्या था। ठीक है, तो अब देखना यहाँ पर सबसे पहले तो जब भी प्रोग्राम में एरर आती है ना, तो आपको एरर को क्या करना है उसे समझना है। अब देखो एरर क्या कह रही है, रिक्वायरमेंट क्या है यहाँ पर फ्लोट की। ठीक है, ये फ्लोट लिखा है तो रिक्वायरमेंट क्या है यहाँ पर फ्लोट की, लेकिन फाउंड क्या कर रहा है यहाँ पर वो डबल। ये किस टाइप का, हमने क्या बताया था कि यदि आप जावा प्रोग्रामिंग में पॉइंट लगाकर कोई भी वैल्यू लिख देते हो तो क्या बन जाता है डबल। तो यहाँ पर क्या बन गया है डबल, लेकिन हमने क्या यूज़ करा फ्लोट, और फ्लोट का साइज कितना होता है हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था 4 बाइट, और डबल का साइज कितना होता है 8 बाइट। तो 8 बाइट वाला 4 बाइट के प्लेस पर नहीं आ सकता है, इसीलिए क्या कर दिया इसने एरर मैसेज आकर डिस्प्ले करवा दिया है। तो बात यह है कि हम यहाँ से एरर को कैसे हटाएंगे। ठीक है, तो अब इसे हम समझने की कोशिश करते हैं। देखो यदि आपको float data type में किसी भी पॉइंट वाली वैल्यू को स्टोर करना है तो लास्ट में आपको सफिक्स लगाना पड़ेगा, मतलब एफ लिखना पड़ेगा। और यदि आपने अब इस प्रोग्राम को यहाँ पर क्या करा, कंपाइल करा, तो आपका प्रोग्राम बिल्कुल कंपाइल हो जाएगा। और आपने क्या करा, इस प्रोग्राम को यहाँ पर रन करा तो आपका प्रोग्राम रन हो गया और उसने क्या करा यहाँ पर आउटपुट लाकर डिस्प्ले करवा दिया। क्लियर है इतना? तो आपको क्या लगाना पड़ेगा, उसको लास्ट में एफ लगाना पड़ेगा, सफिक्स लगाना पड़ेगा। क्यों लगाना पड़ेगा, क्योंकि पॉइंट लगाने पर बाय डिफॉल्ट क्या बन जाता है वो डबल, और फ्लोट का साइज कम होता है, डबल का साइज ज़्यादा होता है, इसलिए डबल की वैल्यू फ्लोट में आकर स्टोर नहीं हो सकती है। ये टाइप कास्टिंग का रूल कहलाता है, हम इसको आगे पढ़ेंगे हालांकि। ठीक है, आ, तो इस एग्जाम्पल को हम 46 नंबर से क्या कर रहे हैं यहाँ पर सेव कर रहे हैं। अब समझना यहाँ पर ध्यान से, एक तरीका तो ये है यहाँ पर कि आप क्या लगा दो, पीछे एफ लगा दो, मतलब क्या लगा दो, सफिक्स लगा दो। तो और एक और तरीका देखो, अभी 46 नंबर के प्रोग्राम को आपने क्या करा, कंपाइल करा, तो क्या हो गया, एरर मैसेज आकर डिस्प्ले हो रहा है। तो इसका एक और तरीका और क्या है यहाँ पर कि आपको स्टार्टिंग में लगाना पड़ेगा F L O A T float. तो इस तरीके से भी ये जो आपका प्रोग्राम है बिल्कुल कंपाइल और रन होगा और साथ में क्या करवा देगा, आउटपुट भी लाकर डिस्प्ले करवा देगा।
तो हमने इसे कंपाइल करा फोर्टी सिक्स नंबर के एग्जांपल को और हमने क्या करा, इसे रन करा। तो इसने टू फाइव फोर आउटपुट लाकर क्या करवा दिया, डिस्प्ले करवा दिया। तो float data type का जब भी आप यूज़ करते हो या तो पीछे क्या लगाना पड़ेगा, एफ सफिक्स, यदि पॉइंट वाली वैल्यू को आप स्टोर करवा रहे हो, या फिर आगे क्या लगा सकते हो आप, टाइप कास्टिंग जैसे आप करते हो तो आगे क्या लगा सकते हो आप, फ्लोट का यूज़ कर सकते हो। आ, ये प्रोसेस रही। अब नेक्स्ट एग्जांपल आपके लिए ये है। सबसे पहले हम इसे 47 नंबर के नाम से क्या करते हैं, सेव करते हैं। अब समझना ध्यान से, यहाँ पर करना क्या चाहते हैं। हमने यदि लिखा integer type x equal to ten, integer type y equal to three, और हमने यहाँ पर लिखा कि integer type z equal to x is divide by y, ठीक है। तो अब यदि आप यहाँ पर z को डिस्प्ले करवाते हैं तो z की क्या वैल्यू आकर डिस्प्ले होगी, इस चीज़ को क्या करते हैं हम, हमने लास्ट लेक्चर में समझा था इंटीजर इंटीजर इंटीजर, तो कितना आउटपुट आया था अपना, इसका थ्री आकर डिस्प्ले हो गया था। तो 47 नंबर के प्रोग्राम का आउटपुट यहाँ पर कंपाइल और रन करने पर थ्री आकर क्या हो गया, यहाँ पर डिस्प्ले हो गया। चलो इतना तो क्लियर है। अब आगे समझना, यदि आपने यहाँ पर फ्लोट लिख दिया तो इस कंडीशन में आउटपुट क्या आकर डिस्प्ले होगा। हाँ देखो, इस प्रोग्राम का आउटपुट 3.3333 आना चाहिए ऐसा कुछ, और मैक्सिमम बच्चों का यही आंसर होता है कि इसका आउटपुट ये आकर डिस्प्ले होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है, ये गलत है। सुनो ध्यान से यहाँ पर। अब float data type के पास कुछ रूल्स हैं, उन्हें हमें क्या करना पड़ेगा, समझने की कोशिश करना पड़ेगा। और वो रूल्स क्या कहते हैं, अब इसे समझना। तो देखो, float data type के पास रूल्स है, वो क्या है कि यदि कोई नंबर किसमें, इंटीजर में, ठीक है, इंटीजर इंटीजर को आपने डिवाइड करा तो आउटपुट हमेशा किसमें आने वाला है, इंटीजर में आने वाला है। यदि आपने इंटीजर और फ्लोट को डिवाइड करा तो आउटपुट हमेशा किसमें आएगा, फ्लोट में आएगा। यदि आपने फ्लोट और इंट को डिवाइड करा तो आउटपुट किसमें आएगा, हमेशा फ्लोट में ही आउटपुट आएगा। और यदि आपने फ्लोट और फ्लोट को क्या करा, डिवाइड करा तो आउटपुट किसमें आएगा, फ्लोट में ही आकर डिस्प्ले होगा। तो देखो अब यहाँ पर आपने जब भी इंटीजर और इंटीजर को क्या करा, डिवाइड करा, तो इस कंडीशन में आउटपुट किसमें आकर डिस्प्ले होगा, इंटीजर में। तो ये जो प्रोग्राम है ये एक्स किसमें, इंटीजर में, वाई किसमें, इंटीजर में। तो 10 और 3 का डिवाइड होगा तो आउटपुट कितना आएगा यहाँ पर, इंटीजर में, मतलब 3। और 3 जब फ्लोट के पास जाएगा तो फ्लोट क्या करता है, पॉइंट लगाकर 0 लगा देगा। लास्ट लेक्चर में हमने देखा था, यदि आपको ध्यान ना हो तो आप उसको देख सकते हो एक बार और फिर से। तो इस प्रोग्राम का आउटपुट 47 नंबर के प्रोग्राम का आउटपुट कितना आना चाहिए, 3.0 आकर डिस्प्ले होना चाहिए। तो 3.0 आकर क्या हो गया, यहाँ पर आउटपुट डिस्प्ले हो गया है। आ, इस प्रोग्राम को हम 48 नंबर के नाम से क्या करते हैं, अभी सेव करते हैं।
और 48 नंबर के नाम से हमने क्या करा, इस प्रोग्राम को यहाँ पर सेव कर दिया। यदि आपने यहाँ पर लिखा फ्लोट, तो इस कंडीशन में यहाँ पर आउटपुट क्या आना चाहिए, इस चीज़ को समझना है हमें। तो देखो हमने लिखा कि यदि आप फ्लोट और इंट का क्या करते हो, डिवाइड करते हो, तो आउटपुट किसमें आएगा आपका, फ्लोट में आकर डिस्प्ले होगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि आपने इंट और फ्लोट को डिवाइड करा, ठीक है, यही था ना, सॉरी ये वाला इंट और फ्लोट, तो आपने इंट और फ्लोट को डिवाइड करा तो आउटपुट किसमें आएगा, फ्लोट में आएगा। तो टेन किसमें, इंट में, और वाई थ्री किसमें, फ्लोट में, तो आउटपुट फ्लोट में आएगा, मतलब कितना आएगा, कुछ ये आकर डिस्प्ले होगा। तो ये जो फ्लोट डेटा टाइप है उसने ये स्टोर करा और आउटपुट कितना आकर डिस्प्ले होगा, ये कुछ आकर यहाँ पर डिस्प्ले हो जाएगा। तो आपने 48 नंबर के प्रोग्राम को क्या करा, यहाँ पर कंपाइल करा और 48 नंबर के ही प्रोग्राम को आपने क्या करा, यहाँ पर रन करा। तो देखो ये आउटपुट आकर डिस्प्ले हो गया। अच्छा, एक और रूल हमने पढ़ा कि यदि आप फ्लोट फ्लोट का डिवाइड करते हो तो भी आउटपुट फ्लोट में आएगा, इसी कारण यहाँ पर आउटपुट आकर क्या डिस्प्ले होगा, इसका ये आउटपुट आकर डिस्प्ले होने वाला है। तो 3.33 आउटपुट आकर डिस्प्ले हो गया। और एक और क्या, यदि आपने फ्लोट इंट को डिवाइड करा तो भी आउटपुट किसमें आने वाला है, फ्लोट में ही आने वाला है। तो आपने कंपाइल करा और रन करा तो भी आउटपुट किस पर आकर डिस्प्ले हो गया, फ्लोट डेटा टाइप पर कर डिस्प्ले हो गया। इसीलिए आपको ये चारों रूल याद रखने हैं फ्लोट डेटा टाइप के, चाहे आप सी प्रोग्रामिंग पढ़ते हैं या फिर सी प्लस प्लस पढ़ते हैं या फिर हम अभी जावा पढ़ रहे हैं, सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पर ये रूल क्या होते हैं, सेम टू सेम यूज़ होते हैं। तो क्लियर है आपको आउटपुट क्या आकर डिस्प्ले होगा और ऐसा आकर क्यों डिस्प्ले हो रहा है। आ, यहाँ पर हमने आपके लिए कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं असाइनमेंट के लिए। तो पहला क्वेश्चन तो आपके लिए ये है कि यदि आपने फ्लोट ले रखा है और दूसरे दोनों डेटा टाइप इंट पर हैं तो इसका आउटपुट आकर क्या डिस्प्ले होगा। और नेक्स्ट आपके लिए क्वेश्चन ये है कि इस प्रोग्राम का आउटपुट आकर क्या डिस्प्ले होगा, ये चलेगा या फिर नहीं चलेगा, और सपोज चल जाएगा तो क्यों चलेगा। तो ये सारे कुछ टॉपिक हम नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे। तब तक के लिए ओके बाय।